अगर आप भी अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। तो दोस्तों, करना क्या होगा, वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। आगे इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और टाइप करना है India post payment bank. Type करने के बाद सर्च कर देना है। उसके बाद सबसे ऊपर वाले वेबसाइट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद थ्री लाइन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद I P P B customers पर क्लिक करना है। उसके बाद आधार मोबाइल अपडेट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ से मिस्टर मिसेज में से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना नाम टाइप करना है। यहाँ पर लास्ट नेम टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना है। यहाँ पर वही मोबाइल नंबर फिल करना है जो आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी फिल करना है। अगर ईमेल आईडी नहीं है तो छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस फिल करना है।
एड है।
यहाँ पर फिर से एड्रेस फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर पिन कोड फिल करना है। उसके बाद यहाँ से पोस्ट ऑफिस को सेलेक्ट कर लेना है। पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करते ही नीचे के डिटेल्स ऑटोमेटिक फिल हो जाएंगे। उसके बाद एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट में मोबाइल नंबर अपडेट फिल कर देना है।
उस
उसके बाद यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड फिल कर देना है जो यहाँ पर लिखा है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही your submission has been successful का मैसेज देखने को मिल जाएगा। आधार कार्ड से मोबाइल नंबर अपडेट की रिक्वेस्ट सबमिट हो चुकी है। अब पोस्टमैन आपके घर के पते पर आएगा और बायोमेट्रिक की मदद से आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक और अपडेट कर देगा। आशा करता हूँ आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।